सभी आरएस आईएएस प्रतिभागियों को मेरा नमस्कार, सुप्रभात। मैं doctor M S Bajrolia, faculty economy IR and science technology आपके सामने एक नई क्लास लेकर आ रहा हूँ। और आज का जो अपना टॉपिक रहेगा वो राष्ट्रीय आय रहेगा कि किस तरह से जो इकोनॉमी है उसमें जो जीडीपी है, जीएनपी है, एनएनपी है, एनडीपी है, इसको किस प्रकार से समझा जाता है और किस प्रकार से जीडीपी की गणना या एनएनपी, एनडीपी और जीएनपी की गणना होती है, राष्ट्रीय आय की गणना किस प्रकार होगी और किन विधियों का उपयोग करके राष्ट्रीय आय को ग्लोबल लेवल पर समझा जाएगा। तो आइए आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। इससे पहले तक हम बात कर चुके कि जिस प्रकार से कोरोना पेंडेमिक के दौरान जो भारत देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है और अर्थव्यवस्था को उबारने के लिए भारत ने एजाइल अप्रोच अपनाई और इस सप्लाई बेस रिफॉर्म करके और अर्थव्यवस्था में सुधार भी लाया गया और इसी कारण से भारत की अर्थव्यवस्था ग्लोबल लेवल पर विश्व की चार प्रसिद्ध जो संस्थाएं हैं, जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, ये सब संस्थाएं हैं, ये भारत की इकोनॉमी आठ से ऊपर बता रहे हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी है, एडीबी भारत की अर्थव्यवस्था सात से आठ परसेंट जीडीपी बता रहा है। आईएमएफ बता रहा है भारत की अर्थव्यवस्था नौ परसेंट के लगभग बता रहा है और वर्ल्ड बैंक वर्ल्ड बैंक भारत की अर्थव्यवस्था के आंकड़े जारी कर रहा है जो आठ पॉइंट पाँच परसेंट है। और भारत सरकार ने जो आंकड़े जारी किए हैं, भारत सरकार ने भारत सरकार के जीडीपी के जो डेटा हैं वो इस तरह से हैं कि जैसे 2019-20 में जीडीपी 4.2 परसेंट थी, 2020-21 में जीडीपी minus seven point three percent थी, 2021-22 में जीडीपी 9.2 परसेंट हुई और इसी तरह से 2022-23 में जीडीपी का अनुमानित डेटा है वो 8 से 8.5 प्रतिशत है। तो 8 से आठ पॉइंट आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत वो भारत सरकार कह रही है। भारत सरकार ही नहीं कह रही है, विश्व की जो संस्थाएँ हैं वो भी ये कह रही हैं कि ये जीडीपी है वो भारत की आने वाले वर्षों में रहेगी, यानी 2022-23 में रहेगी। इसका कारण क्या रहा कि जीडीपी में इतना उबार जो आया वो उबार आया है एजाइल अप्रोच के कारण, एजाइल अप्रोच अपनाने के कारण, यानी भारत ने बोरबेल रणनीति जो अपनाई उसके कारण, बोरबेल रणनीति के कारण, और <clears throat> बोरबेल बोरबेल रणनीति में शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म प्लान बनाकर, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग शॉर्ट टर्म प्लान और long term plan, long term plan, long term plan, यानी वेरी सेफ प्लान, बहुत ही सेफ प्लान और very risky plan, risky plan, ये सब बना कर बनाते हुए भारत ने अपनी जीडीपी में ग्रोथ की है। भारत ने भारत ने supply base reform, supply base reform करके रिफॉर्म करके अर्थात भारत ने vaccination diplomacy, vaccination diplomacy, diplomacy और मिशन संजीवनी, मिशन संजीवनी, आत्मनिर्भर भारत अभियान 2020, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम 2022, ये सब जो योजनाएँ हैं ये सप्लाई बेस्ड रिफॉर्म की योजनाएँ लाकर भारत ने अपनी जीडीपी की ग्रोथ 9.2 परसेंट तक एक बहुत बड़ा उबार जो है वो कोरोना पेंडेमिक के बाद भारत की जीडीपी में आया है। और इसके बाद भी जीडीपी के 8 से 8.5 प्रतिशत रहने के आसार हैं। आपको बताया गया कि भारत की इकोनॉमी Economy, economy of India. आपको मैं लास्ट क्लास में बता चुका कि जब F R B M act आया था, F R B M act जब आया था तो उस समय financial responsibility and budgetary management act जब आया तो 2003 में ये एक्ट आया था और 2003 में, अ, विजय केलकर ने, विजय केलकर ने, केलकर ने, विजय केलकर की अध्यक्ष, अध्यक्षता में ये तय किया गया था कि भारत की जो जीडीपी है, इसकी इन्फ्लेशन रेट है वो 2008-9 तक, 8-9 तक 3% होनी चाहिए, होनी चाहिए, यानी टारगेट था। ये टारगेट अचीव नहीं हो पाया तो 2016 में फिर एन के सिंह की अध्यक्षता में नंदकिशोर सिंह, जो भारत के 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष रहे हुए हैं, इनकी अध्यक्षता में जो समिति बनाई गई, समिति ने निर्णय लिया कि 2023-24 तक 2.5% इन्फ्लेशन रेट रहने का लक्ष्य लिया गया। तो भारत की इकोनॉमी ये कहती है कि जब सप्लाई बेस रिफॉर्म होगा, सप्लाई बेस रिफॉर्म, रिफॉर्म होगा तो जीडीपी की ग्रोथ, जीडीपी की ग्रोथ भारत की अर्थव्यवस्था को और भी मजबूत करेगी, जो कि भारत वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ये जो अप्रोच है और ये जो रिफॉर्म है ये कर रहा है। और आत्मनिर्भर भारत अभियान अपने आप में भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में, अ, सही साबित हुआ है। अब अपन बात करते हैं कि ये जो डेटा है, चाहे वो जीडीपी का डेटा हो, चाहे वो जीएनपी का डेटा हो, चाहे वो एनडीपी का डेटा हो, चाहे वो एनएनपी का डेटा हो, ये सब डेटा राष्ट्रीय आय, आय की गणना के मापक हैं। ये राष्ट्रीय आय की गणना के मापक हैं। तो हमें नेशनल इनकम, नेशनल इनकम का जो कॉन्सेप्ट है, नेशनल इनकम का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। नेशनल इनकम का जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में हमें आ, पता होना चाहिए। और आज हम आज की क्लास में नेशनल इनकम के कॉन्सेप्ट की विस्तार से चर्चा करेंगे और सभी बिंदुओं को सिलसिलेवार अपन स्टडी करेंगे और नेशनल इनकम की प्राइमरी इंफॉर्मेशन लेते हुए हम सभी बिंदुओं के बारे में बात करते हुए इन सभी मापकों की भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें कि राष्ट्रीय आय है क्या, तो वो है संसाधनों संसाधनों या धन को धन को जुटा पाना, संसाधनों या धन को जुटा पाना एक तरह से नेशनल इनकम से परिभाषित कर सकते हैं हम। और <clears throat> सबसे पहले जो नेशनल इनकम के लिए जो जीडीपी का आधार तय किया था, यानी जीडीपी का आधार राष्ट्रीय आय के लिए, राष्ट्रीय आय के लिए, आय के लिए, राष्ट्रीय आय के लिए जीडीपी का आधार तय किया गया था सर विलियम विलियम पेट्री द्वारा पेट्री द्वारा। ब्रिटेन के अर्थशास्त्री थे ये, ब्रिटेन के ब्रिटेन के अर्थशास्त्री थे, ब्रिटेन के अर्थशास्त्री थे ये। और सत्रहवीं शताब्दी में इन्होंने जीडीपी के बारे में पूरे विश्व को बताया था। यानी सर विलियम पेट्री को father of father of GDP कहा जाता है। Father of GDP sir William Petrie, इन्होंने सबसे पहले जीडीपी के बारे में परिचय करवाया था। आधुनिक मॉडर्न जीडीपी के जनक, आधुनिक जीडीपी के के जनक रहे हैं साइमन कुत साइमन कुतजेत, ये यूएसए के थे और इन्होंने 1934 में मॉडर्न जीडीपी की अवधारणा दी। मॉडर्न जीडीपी की अवधारणा दी। क्यों दी? क्योंकि <coughs> 1929 से 1933 के बीच इस अवधि में पूरे विश्व में, पूरे विश्व में महामंदी का दौर था। महामंदी का दौर था। तो पूरा विश्व जो है वो महामंदी के दौर से गुजर रहा था। यानी अपन ये कह सकते हैं कि उस समय पूरे विश्व में ग्रेट डिप्रेशन चल रहा था और इस ग्रेट डिप्रेशन के नाते जो है अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था बुरी तरह से, से डाउनफॉल में थी, डाउन, डाउनफॉल में थी। जब अर्थव्यवस्था डाउनफॉल में थी और पूरा विश्व इस समस्या से जूझ रहा था, तो उस समय साइमन, साइमन कुजनेत्ज ने, साइमन कुजनेत्ज ने ये अवधारणा दी और मॉडर्न जीडीपी के बारे में बताया गया। भारत में यानी साइमन कुजनेत्ज को आधुनिक GDP, father of modern GDP कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न जीडीपी कहा जाता है। भारत में, भारत में जीडीपी का जनक, भारत में जीडीपी का जनक पीसी महालनोबिस थे, महालनोबिस थे, भारत में जीडीपी के जनक थे। और पीसी महालनोबिस ने पीसी महालनोबिस ने महालनोबिस ने दो संस्थाएं बनाई। पीसी महालनोबिस ने एनएसएसओ और CSO, national national sampling national sampling survey national sampling survey organisation, sampling survey organisation organisation NSSO. ये सैंपलिंग सैंपलिंग और सर्वे का काम ये संस्था करती थी, डेटा सैंपलिंग और सर्वे। और जो गणना है, गणना का काम सेंटर केंद्रीय स्टैटिस्टिकल स्टिकल इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन, यानी ये तो है राष्ट्रीय सैंपलिंग सर्वे संगठन और ये केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, ये दोनों संगठन पीसी महालनोबिस के द्वारा बनाए गए थे। पीसी महालनोबिस ने ये दोनों संगठन जीडीपी गणना, जीडीपी की गणना करने के लिए ये दोनों संगठन बनाए। ये जो नेशनल सैंपलिंग सर्वे संगठन दो उन्नीस सौ पचास में और ये उन्नीस सौ इक्यावन में बनाया। और पीसी महालनोबिस भारत में जीडीपी के जनक थे। इनके जन्म दिवस पर राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। इनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस को। आपको पता होना चाहिए उनतीस जून, उनतीस जून राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, सांख्यिकी दिवस पीसी महालनोबिस का जन्म दिवस भारत देश में मनाया जाता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि 22 दिसंबर को maths दिवस, गणित दिवस मनाते हैं, राष्ट्रीय गणित दिवस। श्रीनिवास रामानुजन का जन्म दिवस, पीसी महालनोबिस, पीसी महालनोबिस का जन्म दिवस, नोबिस का जन्म, का जन्म। और गणित दिवस, राष्ट्रीय गणित दिवस, ये श्रीनिवास, श्रीनिवास रामानुजन का जन्म दिवस, रामानुजन का जन्म हुआ था इस दिन। इसी तरह से अट्ठाईस फरवरी को, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, विज्ञान दिवस। और ये सीवी रमन, चंद्रशेखर वेंकट रमन ने इस दिन 28 फरवरी 1930 को, 28 फरवरी 1930 को रमन इफेक्ट दिया था। यानी पार्टिकल स्कैटरिंग थ्योरी जो है वो सीवी रमन के द्वारा इस दिन दी गई थी। इसी तरह से 15 सितंबर, 15 सितंबर को इंजीनियरिंग दिवस, राष्ट्रीय इंजीनियरिंग दिवस मनाया जाता है, इंजीनियरिंग दिवस।
दिवस मनाया जाता है। और ये मोक्षगुंडम मोक्षगुंडम भारत के महान वैज्ञानिक मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। केवल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है, वो किसी वैज्ञानिक के जन्म दिवस पर ना होके और सीवी रमन अट्ठाईस फरवरी को सीवी रमन ने रमन इफ़ेक्ट दिया था, उस उपलक्ष्य में ये राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। मोक्षगुंडम जो साइंटिस्ट हैं, वो बहुत महान वैज्ञानिक थे। आपको पता होना चाहिए कि ये बाँध क्रांति के जनक थे। बाँध व नहर क्रांति के जनक, क्रांति के जनक और water locking system, water locking system system के आविष्कारक थे। आविष्कारक ये साइंटिस्ट मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया थे। जब 29 जून की बात आई तो हमने 22 दिसंबर की बात की, गणित दिवस श्रीनिवास रामानुजन का जन्म दिवस 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। सीवी रमन ने 28 फरवरी को रमन इफ़ेक्ट दिया था। 15 सितंबर राष्ट्रीय इंजीनियरिंग दिवस मनाया जाता है। मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म दिवस है। ये सब बातें अपन ने की। अब देखो अपन बात करते हैं कि भारत में जो जीडीपी के जो जनक हैं पीसी महालनोबिस, पीसी महालनोबिस भारत में जीडीपी के जनक रहे और भारत में भारत में जीडीपी किस प्रकार से आने वाले वर्षों में प्रभावित हो रही है, तो आपको पता होना चाहिए कि 2018-19 में या 2019-20 में 2019-20 में 19-20 में जीडीपी 4.2 परसेंट थी। 2020-21 में जीडीपी माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट थी। 2021-22 में जीडीपी 9.2 परसेंट थी और 2022-23 में जीडीपी 8 से 8.5 प्रतिशत रहने का अनुमान है। ये जीडीपी के वर्तमान के डेटा हैं कि जीडीपी इस तरह से जो है वो प्रभावित हो सकती है। जीडीपी, भारत देश की जीडीपी इस तरह से चेंज हो रही है। यानी जीडीपी की बात की जाए तो 2018-19 में जीडीपी 6.1 परसेंट थी, 2018-19 में 6.1 प्रतिशत थी, 2017-18 में जीडीपी 7.2 परसेंट थी। ये भारत में जीडीपी का ग्राफ है। इस तरह से भारत में जीडीपी परिवर्तित हुई है और देखा जाए तो भारत की जीडीपी में ग्रोथ है वो 2021-22 में जीडीपी में एक बहुत ज़्यादा उछाल रहा और ये एक अच्छा संकेत है भारत देश की इकोनॉमी के लिए। अब अपन बात करते हैं कि देखो जो संसाधन हैं, संसाधनों को जोड़ना, संसाधनों को जोड़ना या उत्पादित करना, उत्पादित करना ये राष्ट्रीय आय में आता है, राष्ट्रीय आय में शामिल होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे संसाधन की कि किस प्रकार से संसाधन भारत देश में संसाधनों की क्या स्थिति है, किस प्रकार से उनका वर्गीकरण है, इन सभी चीज़ों की अपन बात करेंगे। हम बात करते हैं जैसे जंतु और मनुष्य में क्या फर्क है, जंतु और मनुष्य में क्या फर्क है। तो मेन जो फर्क है जंतु और मनुष्य में वो है परचेजिंग पावर का फर्क है, परचेजिंग पावर का फर्क है। जंतु और मनुष्य में क्रय शक्ति, क्रय शक्ति का फर्क है।
अर्थात हम ये कह सकते हैं कि जंतु खरीद के खा नहीं सकते, खरीद के पी नहीं सकते, खरीद के जी नहीं सकते, खरीद के सो नहीं सकते, खरीद के पहन नहीं सकते, बल्कि मनुष्य खरीद के पहन सकता है, खरीद के सो सकता है, खरीद के जी सकता है, खरीद के जो है वो खा सकता है। तो कहने का मतलब जंतु और मनुष्य में जो समानता है वो सभी इंद्रिय जनित, सभी इंद्रिय जनित जो क्रियाएं हैं, क्रियाएं या व्यवहार है या व्यवहार समान है, या व्यवहार है वो समान है, लेकिन अंतर केवल क्रय शक्ति का है। और क्रय शक्ति कैसे आती है? या तो रोजगार से आएगी, या तो रोजगार से आएगी, या स्वरोजगार से आएगी, स्वरोजगार से आएगी। और जिनके पास ना तो रोजगार है और ना स्वरोजगार है, ऐसे लोग मानव योनि में जन्म लेने के बावजूद भी मनुष्यों की श्रेणी में शामिल नहीं हो पाते हैं। ये बहुत ही दुख की बात है कि बहुत लोग ऐसे हैं जो खरीद के खा नहीं सकते, खरीद के पी नहीं सकते, खरीद के पहन नहीं सकते, खरीद के सो नहीं सकते। अर्थात अर्थात ऐसे लोग ऐसे लोग भारत में, बड़ी विडंबना की बात है कि भारत में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इन समस्याओं से जूझ रहे हैं। और भारत में दो बातें हैं, कुछ लोग समृद्धि के बादशाह बने हुए हैं और कुछ लोग बहुत गरीब हैं। तो ये बड़े दुख और बहुत ही चिंता का विषय है कि इस प्रकार से भारत में अमीर और गरीब के बीच का जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है। तो बात जो है वो जीडीपी की जीडीपी की मजबूती की जो बात है वो उत्पादन पर निर्भर करती है। महात्मा गांधी ने कहा था, महात्मा गांधी ने कहा था कि उत्पादन उत्पादन ज़्यादा होना ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है, उत्पादन करने वाले, उत्पादन करने वाले वाले हाथ ज़्यादा होना ज़रूरी है, हाथ ज़्यादा होना होना ज़रूरी है।
उत्पादन ज़्यादा हो ज़रूरी नहीं है, उत्पादन करने वाले हाथ ज़्यादा हो ज़रूरी है। लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में क्या होना चाहिए? वर्तमान परिप्रेक्ष्य में गांधी जी की बात का पहला वाक्य सही साबित नहीं होता है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में उत्पादन भी ज़्यादा होना चाहिए। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में उत्पादन भी ज़्यादा हो, उत्पादन भी ज़्यादा हो तथा तथा उत्पादन करने वाले हाथ भी ज़्यादा हों, उत्पादन करने वाले हाथ भी वाले हाथ भी ज़्यादा हों, ज़्यादा हों। यह आवश्यकता है वर्तमान परिप्रेक्ष्य में कि उत्पादन भी अधिक हो और उत्पादन पैदा करने वाले हाथ भी अधिक हों। अर्थात भारत की इकोनॉमी, भारत की अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था उत्पादन पर, उत्पादन ज़्यादा होने पर भी मजबूत होगी। आपको पता होना चाहिए कि भारत की अर्थव्यवस्था 2023-24 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर का, पाँच ट्रिलियन चौबीस तक पाँच ट्रिलियन डॉलर होने का लक्ष्य रखा गया था। लक्ष्य जो है वो पाँच ट्रिलियन डॉलर का 2023-24 तक। तो अर्थव्यवस्था पाँच ट्रिलियन डॉलर नहीं हो पाई और अब जो है वो भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार, भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार आर्थिक सलाहकार को एक पत्रकार ने पूछा, वी अनंता नागेश्वरन को एक पत्रकार ने पूछा कि भारत की अर्थव्यवस्था 2023-24 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर का लक्ष्य रखा गया था, होने वाली थी, क्या कारण रहा कि अर्थव्यवस्था हो नहीं पाई और कब तक हो पाएगी? तो मुख्य आर्थिक सलाहकार का जवाब था कि यदि भारत की अर्थव्यवस्था आने वाले वर्षों में आठ प्रतिशत से अधिक जीडीपी की ग्रोथ रेट रही, जीडीपी की ग्रोथ रेट आठ परसेंट से अधिक आने वाले वर्षों में रहती है, तो भारत की अर्थव्यवस्था 2025-26 तक, 2025-26 या 2026-27 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर हो जाएगी, पाँच ट्रिलियन डॉलर हो जाएगी। 2021-22 में, 2021-22 में भारत की अर्थव्यवस्था 2.9 ट्रिलियन डॉलर है, ट्रिलियन डॉलर है। आपको पता होना चाहिए पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था, पूरे विश्व की जीडीपी, पूरे विश्व की जीडीपी 90 ट्रिलियन डॉलर है, 90 ट्रिलियन डॉलर से अधिक है। और अमेरिका की, यूएसए की, यूएसए की जीडीपी 23 से 28 ट्रिलियन डॉलर है, ट्रिलियन डॉलर है। इसी तरह से चाइना की, चाइना की जीडीपी है वो 15 ट्रिलियन डॉलर है और भारत की अभी 3 ट्रिलियन डॉलर है। तो भारत में, भारत में, भारत में जनसंख्या 136 करोड़ से भी ज़्यादा, 140 करोड़ के लगभग है, 140 करोड़ के लगभग है। और भारत में क्षेत्रफल, क्षेत्रफल 2.4% है। और जैसे ऑस्ट्रेलिया भारत से, ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्रफल भारत से अधिक है, ऑस्ट्रेलिया अधिक क्षेत्रफल वाला देश है, अधिक क्षेत्रफल है, जबकि जनसंख्या इसकी ढाई से तीन करोड़, ढाई करोड़ के लगभग है। और दिल्ली एनसीआर की जनसंख्या, दिल्ली एनसीआर की जनसंख्या, जनसंख्या आठ करोड़ है। दिल्ली एनसीआर की जनसंख्या है वो आठ करोड़ है।
तो केवल दिल्ली एनसीआर की जनसंख्या एक ऑस्ट्रेलिया जैसे देश से बहुत अधिक है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि संसाधनों की कितनी कमी हो सकती है। संसाधन कम है, संसाधन बहुत सीमित हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, सीमित हैं। अर्थात अपन बात करें कि जैसे खनिज की, मिनरल्स की, मिनरल्स जो हैं वो 0.8% हैं, पानी है वो 6% है। और अगर अपन बायोडाइवर्सिटी की बात करें, बायोडाइवर्सिटी की बात करें, बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो वो 8% है। यानी कुल मिलाकर संसाधन बहुत कम है, संसाधन बहुत कम है। और आपको पता होना चाहिए कि किसी देश, किसी देश, किसी देश के लिए वेलफेयर जो है, welfare, welfare, welfare directly proportional होता है संसाधनों के, संसाधनों के। संविधान का आर्टिकल, आर्टिकल 38 कहता है, आर्टिकल 38 कहता है कि राज्य लोक कल्याणकारी होगा, लोक कल्याणकारी होगा। राज्य की लोक कल्याणकारी होने के लिए संसाधनों का पर्याप्त मात्रा में होना जरूरी है, जो कि नहीं है। इसलिए राज्य कैसे वेलफेयर स्टेट हो सकता है? यानी बजट दो प्रकार से, दो प्रकार के वर्गों के लिए पारित होता है। गरीबों के लिए जन कल्याणकारी या लोक कल्याणकारी योजनाएँ बजट में पेश की जाती हैं, और दूसरा है कि जो अमीर हैं उनके लिए टैक्स पॉलिसी बनाई जाती है। तो किसी भी राज्य के लिए वेलफेयर होना संसाधनों पर डिपेंड करता है। तो संसाधन कैसे जुटाए जाएँ, संसाधन क्या होता है, संसाधन, संसाधन क्या होंगे? जो जो इनपुट को इनपुट को आउटपुट में बदल दें, इनपुट को आउटपुट में बदल दें, वे संसाधन हैं। जो आगत को आगत को निर्गत में बदल दें, आगत को निर्गत में बदल दें, वे संसाधन हैं। संसाधनों को अपन दो प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। एसेट्स और कैपिटल के रूप में परिभाषित किया जा सकता है संसाधनों को। एसेट्स और कैपिटल के रूप में हम संसाधन को परिभाषित कर सकते हैं। जब राज्य वेलफेयर होगा तभी राज्य को संप्रभु माना जाएगा। और किस प्रकार से संसाधन आगत को निर्गत में बदल सकते हैं, इसकी बात हम करेंगे। देखो, संसाधन तीन प्रकार से संसाधन जो है वो जुटाए जा सकते हैं। प्राकृतिक संसाधन, प्राकृतिक संसाधन, प्राकृतिक संसाधन जैसे, जैसे खनिज है, पानी है। दूसरा है भौतिक संसाधन, भौतिक संसाधन फिजिकल रिसोर्सेज जो हैं, फिजिकल रिसोर्सेज भौतिक संसाधन हम बात करें जैसे, जैसे रोड है, परिवहन है, जैसे बिजली है, संचार है, परिवहन है, बिजली है, परिवहन, बिजली, संचार है। और इसी तरह से तीसरा है ह्यूमन रिसोर्सेज, मानवीय संसाधन, मानवीय संसाधन यानी कुशल, स्किल, हाफ स्किल, अर्धकुशल और अकुशल, अकुशल, ये तीनों प्रकार के जो कार्य हैं वो मानवीय संसाधनों में आते हैं। तो संसाधन किसे कहते हैं? जो इनपुट को आउटपुट में बदल दे, अर्थात आगत को निर्गत में बदल दे, वो जो चीजें हैं वो संसाधन के रूप में हम उनको परिभाषित कर सकते हैं। संसाधन मुख्य रूप से दो प्रकार का होगा।
संसाधन मुख्य रूप से दो प्रकार का होगा। संसाधन दो प्रकार का होगा, एक तो एसेट्स, एसेट्स, एसेट्स यानी परिसंपत्तियां, और एक है कैपिटल यानी पूंजी। कैपिटल यानी पूंजी, एक है कैपिटल यानी पूंजी। एसेट्स परिसंपत्तियां क्या होती हैं? ऐसे संसाधन, ऐसे संसाधन, संसाधन जो व्यक्तिगत, व्यक्तिगत या जन कल्याण के लिए, कल्याण के लिए, के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, उपयोग में लाए जाते हैं। और पूंजी है ऐसे संसाधन, संसाधन जो लाभ कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए, लिए उपयोग में लाए जाते हैं, में लाए जाते हैं। ये कैपिटल के रूप में इनका वर्गीकरण कर सकते हैं। यानी जो व्यक्तिगत या जन कल्याण के लिए उपयोग में लाए जाए वो परिसंपत्तियां होंगी, और जिनको लाभ कमाने के लिए उपयोग में लाया जाए वो संसाधन जो होंगे कैपिटल हो, वो पूंजी होगी। अब देखो हम बात करते हैं कि किस प्रकार से हम परिभाषित कर सकते हैं राष्ट्रीय आय के जो मापक हैं उनको हम किस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे economic ग्रोथ और economic डेवलपमेंट, economic डेवलपमेंट को अगर अपन परिभाषित करें तो ये है अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था में, में मात्रात्मक, अर्थव्यवस्था में संसाधनों का, का मात्रात्मक परिवर्तन। और ये है अर्थव्यवस्था में में संसाधनों का गुणात्मक परिवर्तन परिवर्तन। और ये कैसे किया जा सकता है? economic जो ग्रोथ है, आर्थिक समृद्धि, आर्थिक समृद्धि कैसे की जा सकती है? मात्रात्मक विकास से, मात्रात्मक विकास से, यानी स्कूलें स्कूलें बढ़ाई जाएं, अस्पताल बढ़ाए जाएं, अस्पतालों की संख्या बढ़ा दें, और रोड, सड़क मार्ग जो है वो रोडें ज़्यादा बना दें, रेल मार्ग का विकास कर दें, वायु मार्ग का विकास कर दें, जल मार्ग का विकास करें, बंदरगाहों का विकास कर दें। यानी ये जो आधारभूत संरचना का विकास करें, ये economic ग्रोथ है। और ये है गुणात्मक परिवर्तन, गुणात्मक विकास हो, अर्थव्यवस्था में गुणात्मक विकास हो। यानी हम अर्थव्यवस्था में संसाधनों का जो विकास करें वो गुणात्मक विकास हो, जैसे एच डी I index द्वारा, जी ई आई इंडेक्स द्वारा, जी डी I index द्वारा, टी ए आई इंडेक्स द्वारा और एम पी आई इंडेक्स द्वारा। एच डी I यानी human development index, human development index, G I general empowerment index, general empowerment index, और ये है general development index, जनरल डेवलपमेंट इंडेक्स, इसी तरह से technology, technolo technology technology achievement achievement index, और ये है मल्टी मल्टी पुवर्टी इंडेक्स। तो ये एचडीआई है वो 1990 में यूएनडीपी ने ये इंडेक्स तैयार किया था। यूएनडीपी 1965 में बनी संस्था है, वैश्विक संस्था। ये 1995 में, ये 1995 में, ये 2001 में, ये 2010 में, इस तरह से ये जो इंडेक्स हैं ये गुणात्मक विकास को बताते हैं, गुणात्मक विकास को रिप्रेजेंट करते हैं ये इंडेक्स। इस प्रकार ये इंडेक्स हैं वो गुणात्मक विकास को बता रहे हैं। और आपको पता होना चाहिए ये multi dimensional multi dimensional poverty index है। आपको पता होना चाहिए कि जैसे हम economic ग्रोथ की बात कर रहे हैं तो वो है मात्रात्मक विकास और ये है गुणात्मक विकास। आपकी जानकारी के लिए कि जो एचडीआई है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, मानवीय विकास सूचकांक, विकास सूचकांक, मानवीय विकास सूचकांक बताने वाले जो वैज्ञानिक थे, इसको, इसके जो सूत्रधार थे, इसका इजाद करने वाले प्रोफेसर महबूब उल हक, उल हक पाकिस्तान के थे। और इसी तरह से प्रोफेसर अमर्त्य सेन, प्रोफेसर अमर्त्य सेन भारत के और प्रोफेसर सेंगर जो हैं, इन तीनों ने मिलकर मानवीय विकास सूचकांक दिया था 1990 में। 1990 में इन्होंने भारत मानवीय विकास सूचकांक दिया। आपको पता होना चाहिए कि महबूब उल हक पाकिस्तान के वित्त मंत्री भी रहे हुए हैं। तो इस तरह से राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय आय के जो मापक हैं वो आर्थिक समृद्धि के अंतर्गत आते हैं। आर्थिक समृद्धि को भी मापते हैं, आर्थिक समृद्धि को भी मापते हैं। यानी ये जो मापक हैं, ये जैसे हम बात करें जीडीपी की, बात की जाए जीएनपी की, जीएनपी की बात की जाए और एनडीपी की, और इसी तरह से एनएनपी की बात हम करें तो ये चारों जो सूचकांक हैं ये gross domestic gross domestic product product सक, सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद, और ये है जीएनपी यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद। और अब हम बात करें एनडीपी की तो national net net domestic domestic product यानी शुद्ध शुद्ध घरेलू उत्पाद, शुद्ध घरेलू उत्पाद। और इसकी हम बात करें तो नेट नेशनल प्रोडक्ट यानी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद।
ये राष्ट्रीय आय के मापक जो हैं इनकी बातें हमने की, जीडीपी, जीएनपी, एनडीपी और NNP. GDP gross domestic product, GNP gross national product, NDP net domestic product और एनएनपी नेट नेशनल प्रोडक्ट, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। अब हम अलग-अलग इनको परिभाषित करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे जीडीपी की, सकल घरेलू उत्पाद। और सकल घरेलू उत्पाद का क्या मीनिंग है? कह सकते हैं कि भारत की भौगोलिक सीमा में, भौगोलिक सीमा में, सीमा में, में भारतीयों के द्वारा, के द्वारा संसाधनों का, संसाधनों का किया गया कुल उत्पादन जीडीपी कहलाता है। भारत की भौगोलिक सीमा में, और भारत की भौगोलिक सीमा से तात्पर्य भौगोलिक सीमा, भौगोलिक सीमा से जो मीनिंग है वो है कि इसमें हम 200 नॉटिकल मील, नॉटिकल मील तटीय क्षेत्र भी लेंगे, तटीय क्षेत्र, समुद्री क्षेत्र, समुद्री क्षेत्र जिसको एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव economic जोन से जाना जाता है, ईईजेड से इसमें शामिल है। प्लस, प्लस इसमें होगा polar region, polar region, polar region में जैसे अपने हिंदुस्तान के हिमाद्री है, हिमाद्री 2008 में हमने बनाया, और भारती है हमने 2012 में बनाया, इसी तरह से डिप्लोमेसी या diplomatic diplomatic region diplomatic region यानी राजनयिक क्षेत्र राजनयिक क्षेत्र और इसी के साथ, इसी के साथ एक और है 200 नॉटिकल मील जो रीजन है वो भौगोलिक सीमा सीमा में आएगा, पोलर रीजन, डिप्लोमेटिक रीजन, राजनयिक क्षेत्र, अर्थात दूसरे देशों की जो एम्बेसी है इसमें जो भारतीय जो काम कर रहे हैं वो भी हमारी भौगोलिक सीमा में आएगा। उसमें वहां किया गया जो संसाधनों का उत्पादन है वो भी सकल घरेलू उत्पाद में आएगा। और साथ ही है स्पेस, स्पेस जो क्षेत्र है, अंतरिक्ष जो क्षेत्र है, इसमें अंतरिक्ष क्षेत्र में संसाधनों का उत्पादन, ये सब जीडीपी के अंतर्गत आता है, सकल घरेलू उत्पाद के अंतर्गत आता है। यानी भारत की भौगोलिक सीमा में भारतीयों के द्वारा संसाधनों का किया गया कुल उत्पादन, भारत की भौगोलिक सीमा जो है वो भारत का कुल क्षेत्रफल प्लस भारत का कुल क्षेत्रफल प्लस यानी भारत का, भारत का कुल क्षेत्रफल और प्लस फिर ये सब हैं 200 नॉटिकल मील समुद्री क्षेत्र, exclusive economic zone, polar region, space area और डिप्लोमेटिक जो रीजन्स हैं वो जीडीपी में आई, जीडीपी की गणना में काउंट होंगे। दूसरा है जीएनपी। जीएनपी यानी gross national, gross national product, gross national product सकल राष्ट्रीय, सकल राष्ट्रीय उत्पाद, अर्थात भारतीय नागरिकों द्वारा, नागरिकों द्वारा पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में संसाधनों का, संसाधनों का संसाधनों का किया गया उत्पादन, ये जीएनपी में आएगा, यानी जीएनपी को हम इस तरह से लिख सकते हैं, GNP is equal to GDP तो है ही, प्लस विदेशों में विदेशों में भारतीय व्यक्तियों, भारतीय लोगों द्वारा संसाधनों का उत्पादन, संसाधनों का उत्पादन और माइनस विदेशियों द्वारा विदेशियों द्वारा विदेशियों द्वारा भारत में, विदेशियों द्वारा भारत में संसाधनों का उत्पादन, संसाधनों का उत्पादन, विदेशियों द्वारा भारत में संसाधनों का उत्पादन। तो आपको पता होना चाहिए कि विदेशियों द्वारा भारत में संसाधनों का उत्पादन ये अधिक है और ये कम है, ये कम है। इसको हम x मान लें, इसको हम m मान लें, तो जी जीएनपी को हम कह सकते हैं जीएनपी बराबर GDP plus x minus M, लेकिन ये कम है वो ये अधिक है, तो हम फाइनली ये कह सकते हैं GDP minus x minus M. और यानी कहने का तात्पर्य यह है कि जीएनपी जो है वो हमेशा जीडीपी से कम होगा, जीएनपी हमेशा जीडीपी से कम होगा। और जिस देश का जीएनपी जीडीपी से कम होता है वो देश विकसित देश नहीं होगा। जिस देश का जीडीपी, जिस देश का जीएनपी जीडीपी से कम हो वो देश विकसित देश की श्रेणी में नहीं आता है। जिस देश का जीएनपी अधिक है वो देश विकसित देश कहलाएगा। जिस देश का जीएनपी अधिक है वो विकसित देश कहलाएगा। जीएनपी ये विकसित देश नहीं होगा, विकसित देश नहीं होगा। और जिस देश का जीएनपी जीडीपी से ज्यादा है वो विकसित देश होगा, देश होगा।
अब हम बात करते हैं राष्ट्रीय आय के तीसरे मापक की, एनडीपी की, यानी राष्ट्र नेट शुद्ध शुद्ध घरेलू उत्पाद, शुद्ध घरेलू उत्पाद, राष्ट्रीय शुद्ध घरेलू उत्पाद, net domestic product, net domestic product, net domestic product. तो इसको हम लेंगे नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है वो बहुत सरल है। जीडीपी में यदि मूल्य ह्रास माइनस कर दें, मूल्य ह्रास ह्रास यदि माइनस कर दिया जाए तो हमारे पास एनडीपी आ जाएगा। मूल्य ह्रास का मतलब है कि जैसे ये मार्कर है, ये मार्कर आज अगर छह सौ रुपये का है और इसको यूज ले लिया गया तो ये मार्कर छह सौ रुपये का नहीं रहेगा, इसका मूल्य, इसके मूल्य में ह्रास हो जाएगा। दूसरा, जैसे हमारे पास मोबाइल है तो मोबाइल आज अगर हमने परचेज किया है बीस हज़ार रुपये का, तो दो महीने बाद वो मोबाइल यदि हम, हमें कोई पूछता है कि वो मोबाइल कितने रुपए का है, तो वो मोबाइल बीस हज़ार का नहीं रहेगा, मूल्य ह्रास हो जाएगा। या हमारे द्वारा पहने गए कपड़े जो हैं, जो हमने यदि हज़ार रुपये का परचेज किया है और फिर बाद में हमसे पूछा जाए तो उसका मूल्य ह्रास होगा, यानी उसके मूल्य में कमी होगी, वो मूल्य ह्रास है। इसी तरह से चौथा जो मापक है वो है एनएनपी। एनएनपी का मतलब शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी net national product, net national product. और नेट नेशनल प्रोडक्ट जो है उसका सूत्र हम लिख सकते हैं जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास, जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास नेट नेशनल प्रोडक्ट। जीएनपी में से मूल्य ह्रास अगर कम कर दें तो एनएनपी अपने सामने कैलकुलेट होगा। तो आज की क्लास में हमने राष्ट्रीय आय की हिस्ट्री, राष्ट्रीय आय किस तरह से संसाधनों का डेवलपमेंट किया जाए, संसाधन किस तरह से हैं और जो राष्ट्रीय आय में आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास को मापने वाले जो कारक हैं, उनकी बातें हमने की। आगे की क्लास में हम बजट के बजट का जो आगे का जो विश्लेषण है उसकी बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.